Hello friend, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो कैसे आप सब? आशा कि सब बढ़िया हो गए, स्वस्थ हो गए। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हम hp tet की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आजकल हमारा चला हुआ है english section, जिसमें कि हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं अपना जो Special tet हुआ है अभी आपका, उसके बारे में, उसके ताकि आपको पता चल जाएगा कि जो अभी आपका टेट होने वाला है उसके रिगार्डिंग किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो करते हैं फिलहाल वीडियो को शुरू। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके पूछे गए थे क्वेश्चन नंबर 31 से लेकर 32 तक, choose the correct form of synonym. जो सिनोनिम्स होते हैं उनका मतलब होता है सेम वर्ड्स आपने चूज़ करने थे। तो क्वेश्चन नंबर 31 था आपके पास एलिंग। तो एलिंग का जो सही सिनोनिम होता है, मतलब सेम मीनिंग होता है, वो होता है सिक। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही है। और जो सिनोनिम्स है इनको आप राइट डाउन कर लेना, क्योंकि ये आपको बहुत हेल्प करते हैं। प्रीवियस ईयर के जो सिनोनिम्स हो गए, ऑपोजिट वर्ड्स हो गए और करेक्ट स्पेलिंग हो गई, ये रिपीटेड होते रहते हैं। क्या पता जो आपका टेट होने वाला है अभी 26 नवंबर को, उसमें भी ये क्वेश्चन आ जाए, तो इसको आप नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 32, इसमें भी आपको सेम मीनिंग बताना है। तो लैंग्वेज का जो सेम मीनिंग होता है वो बताना है। ए है आपके पास दिया डेवलप, बी है आपके पास दिया लीडिंग, और सी है वॉकिंग, और डी है विकन। तो इसका सही ऑप्शन होता है विकन। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। जो लैंग्वेज का मतलब सेम मीनिंग है वो है विकन। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं, तो आप इनको एक बार लिख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 आपके पास दिया हुआ है एक्यूमेन, इसका आपको सेम मीनिंग बताना है। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, तो इनको भी लिख लेना, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपको दिया हुआ है फूल, बी है आपके पास दिया इग्नोरेंस, सी है आपके पास दिया इंटेलेक्ट, और डी है आपके पास दिया एक्यूरेट। तो जो एक्यूमेन का सही मीनिंग होता है वो होता है इंटेलेक्ट, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। तो अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपके पास कॉन्जुगेशन से रिगार्डिंग आए हुए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 34 है आपके पास three dash three make six. A option है आपके पास ये एज वेल एज, बी है और, सी है एंड, और डी है विद। जब भी आपके पास थ्री डैश थ्री दे रखा होता है, फोर डैश फोर दे रखा होता है, या कोई दो पर्सन के नाम दिए होते हैं रोहन मोहन, तो वहाँ पे आपका एंड लगता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, मतलब 3 and 3 makes 4। Next question number 35 आपका कनेक्टर से आया हुआ ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पे है, he is very rich dash he is not happy. वो रिच है खुश पर खुश नहीं है, तो यहाँ पे क्या लगेगा आपका एंड। ए है आपके पास येट, बी है आपके पास बट, सी है आपके पास एंड, और डी है आपके पास सो। तो यहाँ पे जो लगेगा वो येट लगेगा। येट का मतलब होता है फिर भी, मतलब ही इज़ वेरी रिच, वो बहुत रिच है, yet he is not happy, फिर भी वो हैप्पी नहीं है, मतलब फिर भी खुश नहीं है। येट का मतलब फिर भी होता है। आपने जब भी ये मतलब कनेक्टर लगाने होते हैं तो आपको सेंटेंस को देखना होता है कि आखिर किस तरीके से ज्वाइन हो रहे हैं। और एंड का यूज़ आपका अगर दो थिंग्स का या दो पर्सन के नाम दिए होते तो आपका एंड का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 36 आपका आर्टिकल्स है, और ये वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ठीक है। यहाँ पे dash Ganga is a dash sacred river, मतलब जो गंगा है वो किसी पर्टिकुलर रिवर का नाम बताया गया है। और आपको मैंने आज ही इसके आर्टिकल के रिगार्डिंग वीडियो कराई है। जब भी आपके पास किसी पर्टिकुलर मतलब रिवर्स के नाम, ओशंस के नाम आते हैं तो वहाँ पे हमारा द लगता है। तो यहाँ पे क्या आएगा, the Ganga is a sacred river. तो जो ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है।
तो अगर हम बात करें अपना नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37 है हमारा आया हुआ वॉइस, इसमें आपको वॉइस को चेंज करना है, ठीक है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। तो यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास all his friend laughed at him. तो ये आपके पास एक सेंटेंस दिया है जिसको आपको चेंज करना है, ठीक है, वॉइस को चेंज करना है। तो आपको पता है जब हम वॉइस को चेंज करते हैं तो हम लास्ट से शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ही वॉज। अब देखो हमने यहाँ पे वॉज क्यों लगाया, क्योंकि जब भी आपके पास वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी होगी, क्योंकि लाफ्ड है, अगर लाफ होता तो हम यहाँ पे नहीं लगाते, पर यहाँ लाफ्ड है तो मतलब वॉज लगेगा। He was laughed at by all his friend, मतलब ऑप्शन नंबर ए है आपका, ये बिल्कुल सही है यहाँ पे, क्योंकि जब भी आपके वॉइस चेंज होते हैं या तो आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म वगैरह देखनी होती है, और लास्ट लेटर आपका पता है कि आपका किस में चेंज हो जाता है, हिम होगा तो ही में होता है, हर होगा तो शी में होता है। तो यहाँ पे हिम था तो ही में चेंज हो गया, और लाफ्ड था तो वॉज, इसीलिए जो ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है, he was laughed at by all his friend. Next question number 38, ये भी आपके पास वॉइस है, इसमें भी आपको वॉइस को चेंज करना है। तो आपके पास दे रखा है सीता लव्स सावित्री, तो यहाँ पे आपको चेंज करना है। जब भी आपके पास मतलब जो वर्ब होते हैं अगर उसमें एस या ई एस लगा होता है तो वो आपका चेंज होता हो जाता है इज़ एम आर में। तो आपको पता है इज़ एक चीज़ के लिए यूज़ होता है और आर आपका बहुत चीज़ों के लिए यूज़ होता है, और साथ में थर्ड फॉर्म लग जाती है। तो यहाँ पे आएगा Savitri is loved by Sita, तो मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। पहले आपने देखना है कि जो लास्ट वाला लेटर होता है वो सबसे फ्रंट में आता है, सबसे पहले आता है। तो सावित्री थी तो सावित्री तो सिर्फ एक में थी, ये तो आपका और भी इजी हो गया है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। बट अगर ऐसा होता है कई बार एस या ई एस लगा होगा आपके पास वर्ब में, तो समझ लेना वो आपका मतलब इज़ एम आर में चेंज हो जाएगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, तभी यहाँ पे Savitri is loved by Sita है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, ये भी आपका वॉइस से आया हुआ है। ऐसे क्वेश्चन बहुत रेयर पूछे जाते हैं और ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर पूछा जाता है तो सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे है आपके पास हु डिड दिस, इसको आपने चेंज करना है। तो हु डिड दिस आपका चेंज किस में होएगा, ये होएगा by whom was this done, क्योंकि जो डिड है वो हमारा डन में चेंज हो जाता है, ठीक है, और इसलिए जो ऑप्शन नंबर सी है हमारा यहाँ पे वो बिल्कुल सही है। ये वाला क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है, तो आप इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 और फोर्टी, 40 से लेकर 42 तक आपके पास सिनोनिम से पूछे गए हैं, मतलब सेम वर्ड्स बताने हैं आपने। तो सिनोनिम इस बार बहुत ज़्यादा बार पूछे गए आपसे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो आप इनको नोट डाउन भी कर सकते हो, क्योंकि सिनोनिम्स रिपीट हो सकते हैं, आपके जो ऑपोजिट वर्ड्स होते हैं वो रिपीट हो सकते हैं, और जो आपके करेक्ट स्पेलिंग है वो रिपीट हो सकते हैं। ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप इनको एक बार मतलब नोट डाउन कर लो, या ऐसे ही याद रख सकते हो तो ऐसे ही याद रख लेना।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40 है आपके पास, इसमें आपने माउंट्स का सिनोनिम बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए आपके पास दिया हुआ है प्लेन, बी है बॉटम, सी है फ्लैट और डी है हीप। तो माउंट्स देखो, माउंट से पता चल रहा है मतलब माउंटेन मतलब पहाड़, पहाड़ों को आप सेम मीनिंग बोले तो इसका प्लेन तो बिल्कुल नहीं होगा, बॉटम भी नहीं होता है, फ्लैट भी नहीं होता, बल्कि हीप होता है। मतलब ऑप्शन नंबर डी आपका सी है। कई बार ऐसे देखने होते हैं वर्ड्स मतलब सेम सेम, जैसे माउंट्स तो मतलब माउंटेन बना सकते हो आप इसका एक तरीके से। फिर माउंटेन्स कैसे होते हैं वो मतलब हाइट हाइट ऊपर ऊपर को होता है, तो मतलब हीप। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, इसमें क्लस्टर का आपको सेम मीनिंग बताना कि क्लस्टर का सेम मीनिंग क्या होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपके पास दिया स्कैटर, ऑप्शन नंबर बी आपके पास दिया कलेक्शन, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास दिया सेपरेट और ऑप्शन नंबर डी है लेट गो। तो जो क्लस्टर का सेम मीनिंग होता है वो होता है हमारा मतलब कलेक्शन करना, मतलब सब किसी चीज़ को कलेक्ट करना। स्कैटर होता है बिखरना या बिखराना, ठीक है। तो सेपरेट होता है मतलब अलग करना। तो जो कलेक्शन है और क्लस्टर है ये दोनों सेम मीनिंग है। कई बार आपसे कलेक्शन का सेम मीनिंग पूछा जाए तो आपके पास क्लस्टर होगा, अगर क्लस्टर का सेम मीनिंग पूछा जाए तो कलेक्शन होता है। तो मतलब ऑप्शन नंबर बी यहाँ हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 में आपको अरेंट का सेम मीनिंग बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपके पास दिया रिस्ट्रिक्टेड, नंबर बी है आपके पास दिया अनसर्टेन और ऑप्शन नंबर सी है आपके पास दिया कंप्लीट और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास दिया डाउटफुल। तो जो अरेंट का सेम मीनिंग होता है वो होता है कंप्लीट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही है। कंप्लीट का सेम मीनिंग होगा अरेंट, अगर आपसे कई बार पूछा जाए तो अरेंट का सेम मीनिंग होगा कंप्लीट। ये आपसे पूछा जा सकता है घुमा फिरा करके, तो इनको दोनों को आपने याद रखना होता है। जब भी आपसे पूछा जाए तो आप इजीली कर पाओ अपने टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आए हुए करेक्ट स्पेलिंग, ये बहुत बार पूछ जाता है, इनको आप नोट डाउन कर लेना। तो क्वेश्चन नंबर 43 से लेकर 46 तक आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, कौन से वर्ड की करेक्ट स्पेलिंग है। तो जो क्वेश्चन नंबर 43 है इसमें आपसे पूछी गई थी ट्रिमेंडस की स्पेलिंग, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो जो ट्रिमेंडस की स्पेलिंग होती है T R E M E N D O U S, इसको आप नोट डाउन कर लेना। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 में भी आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है अननेसेसरी की, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है आपके पास, U double N E C E double S A R I L Y unnecessarily. तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछते जाते हैं, कई बार नेसेसरी की पूछ ले जाते हैं, कई बार अननेसेसरी की पूछ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 में भी आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है एक्वेडेंस की, तो मतलब ऑप्शन नंबर डी आपके पास यहाँ बिल्कुल सही है, मतलब A C Q U A I N T A N C E acquaintance, तो यहाँ पे ये बिल्कुल सही है option number D. Next question में आपको वर्ब की करेक्ट फॉर्म लगानी है। तो क्वेश्चन नंबर 47 टू 49 है, fill up the blanks in the following sentence using the correct form of verb. Verb की जो हमारी करेक्ट फॉर्म है वो लगानी है, ठीक है।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 47 है आपके पास, he dash tea every morning. तो जब भी I N G morning इंग लग गया तो मतलब आपके पास एस या ई एस लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा he drinks tea every morning, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है यहाँ पे, he drinks tea every morning. Next question number 48 में आपको वर्ब की करेक्ट फॉर्म लगानी है। तो ये क्वेश्चन आपके पास दिया है the earth dash round the sun, मतलब द अर्थ मूव्स, मतलब ऑप्शन नंबर सी लगेगा यहाँ पे, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, the earth moves round the sun. Next अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 49 की, यहाँ पे भी आपको वर्ब की करेक्ट फॉर्म लगानी है। यहाँ पे आपको दे रखा है ही डैश अ सेल फोन, तो यहाँ पे आपके पास क्या लगेगा, हैज़ लगेगा, he has a cell phone, क्योंकि ये आपका प्रेजेंट का टेंस है, ठीक है, तो हैज़ लगेगा यहाँ पे। आपको पता है हैज़ और हैव आपके प्रेजेंट में लगते हैं, तो यहाँ पे हैविंग वगैरह तो नहीं लगेगा, सिंपली यहाँ पे सिर्फ हैव लगेगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50 टू 52 आपके पास है, indicate the correct meaning of the given. जो आपके पास गिवन वर्ड्स दिए इनका जो करेक्ट मीनिंग है वो आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 50 आपके पास ड्रिफ्टेड फ्रॉम, तो ड्रिफ्टेड फ्रॉम का सेम मीनिंग या करेक्ट मीनिंग क्या है वो बताना है। ए आपके पास दिया calm down in air, option number B आपके पास दिया है सेटल डाउन एयर, और ऑप्शन नंबर सी है been carried along gently by air, और डी है स्ट्रक इन एयर। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। ड्रिफ्टेड फ्रॉम का जो सेम मतलब करेक्ट मीनिंग होता है वो होता है been carried along gently by air. Next question 51, यहाँ पे भी आपको इसका सेम मीनिंग मतलब करेक्ट मीनिंग बताना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 51 है आपके पास प्लम्पी फिजिक, मतलब ऐसा पर्सन जिसके बॉडी मतलब फैट हो, गोल मटोल सी, ठीक है, प्लम्पी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है यही आपका बिल्कुल सही है, यहाँ पे pleasantly fat body. Next question आपसे पूछे गए क्वेश्चन नंबर 53 टू 55 है आपके पास, चूज अ वर्ड और expression that completes each of the following sentence. तो यहाँ पे आपको वर्ड्स को चूज़ करना है जो कि आपके फॉलोइंग सेंटेंस को कंप्लीट कर ले, ठीक है। तो आप क्वेश्चन नंबर 53 आपके पास I can't tell you the plan because I don't know about, about के बाद हमेशा इट ही लगता है, ये बहुत नॉर्मल सी बात होती है, तो अबाउट इट है, मतलब ऑप्शन नंबर जो सी है ये बिल्कुल सही है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, यहाँ पे भी आपको ब्लैंक्स को फिल करना है, मतलब जो सेंटेंस है इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन है आपके पास this dresses belong to you, I am sure they are yours, मतलब वो आपकी है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, यहाँ पे भी आपको ब्लैंक्स को फिल करना है जिससे कि आपका जो सेंटेंस है वो कंप्लीट हो जाए। तो क्वेश्चन नंबर 55 है आपके पास the fire cause serious dash to the group of houses, तो यहाँ पे आपके पास आएगा डैमेज, मतलब option number B the fire cause serious damage to the group of houses. देखो इंजरी और इंजरीज नहीं आती है, ये आपके पर्सन्स के लिए लिविंग थिंग्स के लिए यूज़ की जाती है इंजरी और इंजरीज। ज़्यादातर जो डैमेज है ये आपके लिए दोनों चीज़ों के लिए किया जाता है, living things non living things के लिए, ठीक है। तो इसको याद रखना आपने, तभी यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही है, मतलब the fire cause serious damage to the group of houses. Next question number 56 और 57 में आपके पास दिया है Make adverb of words, words जो आपको दे रखे हैं उनका आपने एडवर्ब बनाना है। तो मतलब मैंने ज़्यादातर देखा है जब हम एडवर्ब बनाते हैं तो मैंने देखा ज़्यादातर जो लास्ट वर्ड जो वर्ड होता है उसमें सिर्फ एल वाई लगा लो तो आप उसका एडवर्ब बन जाता है। जैसे कि आपके पास क्वेश्चन नंबर 56 आपके पास दे रखा है वेग, तो इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर डी वेगली, मतलब V A G U E L Y लगा लो, लास्ट में सिर्फ एल वाई लगा लो, मतलब आपका एडवर्ब बन गया। तो ये मेरा अपने का पर्सनल ट्रिक है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हो। अगर कभी एग्जाम में पूछा जाए तो मेरे हिसाब से ये वाली ट्रिक आपको हेल्प करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, इसमें भी आपको एडवर्ब बताना है थ्रेटनिंग का। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो आप लोग मेरे को कमेंट में बताइएगा कि आपको क्या लगता है जो थ्रेटनिंग है इसका जो एडवर्ब है वो क्या होगा। तो अगर हम बात करें अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 से लेकर 60 तक, यहाँ पे आपको नरेशन से क्वेश्चन आया है। यहाँ पे आपको choose the correct form of indirect speech, indirect speech की क्या है करेक्ट फॉर्म को चूज़ करना है। क्वेश्चन नंबर 58 है आपके पास, Rama said to Arjun go away. तो जो गो अवे है वो एक तरीके का क्या है, ऑर्डर दे रहा है, ठीक है, ऑर्डर दे रहे हो आप। तो इसमें क्या आएगा, Rama ordered Arjun to go away, मतलब ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका सही है यहाँ पे। नेक्स्ट बात करें अगर हम अपना क्वेश्चन नंबर 59, ये भी आपका नरेशन से आया हुआ है। नरेशन वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके रिगार्डिंग आपको मेगा प्रैक्टिस सेट मिलेगा जिसमें कि आपको नरेशन, वॉइस और मॉडल के रूल्स वगैरह कराए हुए गए, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन है Alice said how clever I am. तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। वो क्यों है वो रीज़न बताते हैं आपको। यहाँ पे एलिस एक्सक्लेम्ड, क्योंकि अगर आप सेंटेंस देखोगे तो उसके लास्ट में क्या है, एक्सक्लेमेशन का साइन लगा हुआ है, तो यहाँ पे एक्सक्लेम आएगा। Alice exclaim proudly that she was very clever. तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, ये भी आपके पास नरेशन से पूछा गया है। यही है he said to me what are you doing. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है आप देख रहे हो, जो लास्ट में सेंटेंस है उसमें क्या क्वेश्चन वाचक चिन्ह लगा, मतलब आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया, तो मतलब यहाँ आएगा आस्क्ड, मतलब he asked me what I was doing, मतलब ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, क्योंकि आर का में चेंज हो गया आपका पास्ट में चेंज हो गया वॉज में, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए इसलिए बिल्कुल सही है। क्या है, he asked me what I was doing. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा है कि आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी और हेल्पफुल होगी। आज की वीडियो वैसे बहुत हेल्पफुल है आपके लिए, क्योंकि आपका अभी 26 तारीख को जो टेट होने वाला है, आपको एक ऐसा आइडिया लग गया होगा कि आखिर किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नरेशन वाला हो गया टॉपिक, वॉइस वाला टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछते जाते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।